भी धू धू कर जल उठा। ravan dahan कार्यक्रम में सी एम nitish kumar शामिल होने के लिए पटना के गांधी मैदान पहुंचे थे।
ने कमजोर समझा था और ravan ने पहले पूंछ में आग।
डिप्टी सी एम विजय कुमार सिन्हा इस कार्यक्रम में उनके साथ मौजूद थे। ravan dahan देखने के लिए भारी संख्या में लोग गांधी मैदान पहुंचे थे। बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर मंच पर मौजूद थे और ये तीन तस्वीरें हम आपको ravan dahan से जुड़ी हुई दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर में आप देखिए, जहां तक आपकी नजर जा रही होगी आपको सिर्फ और सिर्फ लोग ही लोग नजर आ रहे होंगे, क्योंकि भारी संख्या में लोगों की मौजूदगी थी पटना के गांधी मैदान में। दूसरी तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ये तीनों जो पुतले हैं जो बनाए गए थे मेघनाथ, कुंभकर्ण और ravan के, उसका दहन किया गया। और ये तीसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, सबसे पहले मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले को जलाया गया और उसके बाद ravan का अंत कर दिया गया। तो ये तीन तस्वीरें पटना के गांधी मैदान से हम आपको दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि पटना के गांधी मैदान में भी हर बार की तरह इस बार भी ravan dahan कार्यक्रम का आयोजन किया गया था और इसमें तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए गांधी मैदान के चारों तरफ अगर आप देखें तो सिर्फ और सिर्फ लोग मौजूद हैं जो अलग अलग जगहों से ravan dahan देखने के लिए पटना के गांधी मैदान पहुंचे थे। यहाँ सबसे पहले एक भव्य झांकी निकाली गई थी और ये जो झांकी है वो जब पटना के गांधी मैदान पहुंची तो पहले गांधी मैदान के तीन चक्कर लगाए गए और उसके बाद यहाँ भी सी एम nitish kumar ने विधिवत तरीके से भगवान राम की पहले आरती उतारी और उसके बाद तीर धनुष हाथ में लेते हुए प्रतीकात्मक तौर पर उनकी तरफ से भी तीर धनुष चलाया गया। और ये तस्वीर देखिए उस वक्त की हम आपको दिखा रहे हैं जब मंच से मुख्यमंत्री nitish kumar, राज्यपाल यहाँ पर मौजूद हैं, डिप्टी सी एम सम्राट चौधरी यहाँ मौजूद हैं, डिप्टी सी एम विजय सिन्हा भी यहाँ पर मौजूद हैं। पटना के गांधी मैदान में ravan वध कार्यक्रम समाप्त होने के बाद कोई अप्रिय घटना ना हो, इसको लेकर खुद जिलाधिकारी, एस एस पी और नगर आयुक्त ने कंट्रोल रूम से भीड़ नियंत्रण पर नजर बनाए रखा था। कार्यक्रम के समापन तक भीड़ नियंत्रण में सहूलियत को लेकर सी सी टी वी कैमरे के जरिए नजर रखी जा रही थी। अधिकारियों की माने तो गांधी मैदान में इस बार एक लाख की भीड़ जुटी थी। और हम आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं कंट्रोल रूम की। और आगे बढ़ते हुए आपको पांच तस्वीर दिखाएंगे। ये दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर पहले आपको दिखा रहे हैं, जिसमें देखिए आप अलग अलग जगह पर जो ravan dahan कार्यक्रम हुआ है उसकी तस्वीर दिखा रहे हैं। श्रीनगर में ravan dahan किया गया तो जम्मू कश्मीर में भी ravan dahan किया गया है। जिस तरीके से हमने आपको बताया, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक पूरे देश भर में ravan dahan किया गया और बुराई पर अच्छाई की जीत का संदेश दिया गया। और ये पांच तस्वीर आपको बिहार के अलग अलग जिलों की दिखा रहे हैं। गया, बघा, मोतिहारी, समस्तीपुर और नवादा की तस्वीरें हैं, जहां बड़े पैमाने पर ravan dahan कार्यक्रम आयोजित किए गए थे और ravan का अंत कर दिया गया है।
Ravan dahan में बड़ी संख्या में लोग भी शामिल होने के लिए पहुंचे थे। विजयादशमी के पर्व पर हर बार ravan dahan किया जाता है और जिस तरीके से प्रभु श्री राम ने ravan का दहन किया था, उसी तरीके से हर बार इस तरीके से यहाँ पर ravan dahan कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। बढ़ते आगे, अररिया में मां दुर्गा की प्रतिमा को भक्त नंगे पांव कंधे पर रखकर दौड़ लगाते हुए परमान नदी में विसर्जित करते हैं। अररिया में ये परंपरा वर्षों से चली आ रही है। मां दुर्गा की इस अनोखी विदाई को देखने के लिए पूरा शहर उमड़ पड़ता है। तस्वीर अररिया के चांदनी चौक और काली मंदिर चौक की है, जहां सैकड़ों की संख्या में लोग मां दुर्गा की प्रतिमा को नम आंखों से विदा कर रहे हैं। ये दृश्य काफी अद्भुत है जो हम आपके टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। देखिए, आज विजयादशमी का मौका है, जहां एक तरफ ravan dahan हुआ तो दूसरी तरफ माता रानी की विदाई का भी आज दिन है और ऐसे में लोग नम आंखों से मां को विदाई देते हैं और ये अनोखी परंपरा अररिया में चली आ रही है, जहां सभी जो श्रद्धालु हैं वो माता रानी को अपने कंधे पर उठाते हैं और नंगे पांव दौड़ लगाते हुए मां का विसर्जन किया जाता है।
यहाँ के सभी लोग और सभी मंडप के लोग मूर्ति को सभी भक्त नंगे पांव लेकर के घुमाते हैं और एक ही जगह काली मंदिर चौक में आते हैं सारे जगह की मूर्तियों को। और ये बहुत ही शोभनीय दर्शन होता है जो लोगों को बहुत अच्छा लगता है और दूर दूर से लोग आते हैं यही चीज देखने के लिए।
दानापुर में भी परंपरागत तरीके से सुल्तानपुर में बड़ी देवी और छोटी देवी का खोइछा मिलन और आरती का आयोजन किया गया। ये परंपरा वर्षों से चली आ रही है। इसमें महिलाएं सबसे पहले माता के डोली को कंधे पर उठाकर ले जाती हैं और उसके बाद ही पुरुष माता के डोली को उठाते हैं। श्रद्धालुओं की भारी भीड़ दोनों बहनों के मिलन को देखकर भाव विभोर हो गए। ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां छोटी देवी और बड़ी देवी का, दो बहनों का यहाँ पर मिलन जो है वो कराया गया है। खोइछा मिलन इसे कहा जाता है और ये परंपरा कई सालों से चली आ रही है और इसी परंपरा के तहत आज भी ये दृश्य देखने को मिला। नालंदा में भी विजयादशमी को लेकर श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी है। बड़ी संख्या में लोग मां दुर्गा का आशीर्वाद लेने के पहुंच रहे हैं। लोगों ने पूजा पंडालों में जाकर मां दुर्गा का दर्शन किया और परिवार के लिए मंगल कामनाएं भी की।
वहीं नवादा के रेलवे कॉलोनी में बंगाली रीति रिवाज के साथ मां दुर्गा की विदाई दी गई है और मां की विधिवत आरती के बाद महिलाओं ने सिंदूर की होली भी खेली। बीते बहत्तर साल से ये परंपरा चली आ रही है। बंगाली समाज की महिलाओं ने मां को समर्पित होने वाले सिंदूर को अपनी मांग में भरा और मां से अखंड सौभाग्य की कामना की। महिलाओं ने नम आंखों से मां दुर्गा को विदाई दी।
बंगाली परंपरा के अनुसार पूजा होता है और वहीं की परंपरा के अनुसार यहाँ सिंदूर खेला किया जाता है विजयादशमी के अवसर पे। और यह हमारे लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि यहाँ हमें सभी परंपराओं का मिला जुला देखने के लिए अवसर मिलता है और हम माँ से आशीर्वाद लेते हैं और उनके चरणों में प्रणाम करते हैं, सिंदूर अपने सुहाग की रक्षा की का कामना करते हैं।
यहाँ बंगाली विधि से पूजा होता है तो इसीलिए सिंदूर की खेला हम लोग करते हैं। आज हाँ, तो माँ की विदाई है तो माँ से आशीर्वाद मांगेंगे, उनसे सबकी सुखारी की कामना करेंगे और प्रार्थना करेंगे कि देवी माँ अच्छे से हम लोग रहें कि अगले साल फिर हम लोग देवी माँ को बुलाएं और आ, आ, उन, उनकी सेवा करें।
खबर दानापुर से आपको बताते हैं, जहां आर जे डी अध्यक्ष लालू प्रसाद अपनी बड़ी बेटी और पाटलिपुत्र सांसद मीसा भारती के साथ मछुआ टोली में काली मंदिर पहुंची। उन्होंने मां काली की पूजा अर्चना की और देश में अमन चैन के साथ खुद को स्वस्थ रखने का भी आशीर्वाद मांगा। लालू प्रसाद को अपने बीच पाकर आर जे डी कार्यकर्ता काफी उत्साहित दिखे। और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं उस वक्त की जब लालू प्रसाद अपनी बड़ी बेटी मीसा भारती के साथ मछुआ टोली पहुंचे थे और यहाँ पर उन्होंने मां काली के पूजन किए और आशीर्वाद लिया है। और देखिए, जब लालू यादव वहां पहुंचे तो आर जे डी कार्यकर्ताओं में काफी उत्साह देखने को मिला। और अब बात करेंगे सियासत से जुड़ी।